Hello everyone, I am Aastha. Welcome करती हूँ आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. एक और न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन को आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे और ये जो भर्ती रहेगी आपकी परमानेंट भर्ती है, परमानेंट गवर्नमेंट जॉब रहेगी। ऑल इंडिया से कैंडिडेट यहाँ पर एलिजिबल है। आप किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो, अगर आप इस वैकेंसी के लिए इंटरेस्टेड रहते हैं आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है मिनिमम एट्थ पास रखी गई है और मैक्सिमम ट्वेल्थ पास है। So eighth, ninth, tenth and twelfth, ये चारों ही क्वालिफिकेशन मीन्स आप एट्थ पास हैं मिनिमम या नाइन्थ पास हैं, टेंथ पास हैं या ट्वेल्थ पास हैं, कोई भी क्वालिफिकेशन चार में से आपके पास है तो आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सबसे ज़्यादा वैकेंसी जनरल कैंडिडेट के लिए है एंड इसमें हाई कोर्ट में ये भर्ती आई हुई है, permanent government job. So official notification के थ्रू हम कवर करेंगे और इसमें आपको अप्लाई ऑनलाइन करना होगा तो ऑफिशियल साइट से आप अप्लाई करेंगे, वो भी मैं आगे आपको वीडियो में नोटिफिकेशन में आपको बताऊंगी किस वेबसाइट पर जाकर के आपको यहाँ पर चेकआउट करना है। ओके, तो चलिए इसका नोटिफिकेशन देख लेते हैं। सबसे पहले आप यहाँ पर इम्पोर्टेंट डेट देख लीजिए और यहाँ जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है वो पच्चीस अगस्त से स्टार्ट हो गए हैं एंड इसकी अप्लाई करने की लास्ट डेट है बीस सितंबर। बीस सितंबर तक आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। टोटल वैकेंसी इसमें तीन सौ है, तीन सौ वैकेंसी है और ये जो वैकेंसी है ये प्यून पोस्ट के लिए आई हुई है, चपरासी भर्ती के लिए नोटिफिकेशन रिलीज हुआ है और ये वैकेंसी आपकी high court of Punjab and Haryana at Chandigarh, Chandigarh से आपकी यहाँ पर ये नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है। इसमें आप कैटेगरीज वाइज वैकेंसी डिटेल देख सकते हैं। पोस्ट पियून की है, जनरल कैंडिडेट के लिए दो सौ तैंतालीस पोस्ट हैं, दो सौ तैंतालीस टोटल जनरल कैटेगरीज के लिए ये वैकेंसी है तीन सौ में से। S C S T candidate के लिए तीस है, एक्स सर्विसमैन के लिए पंद्रह है। इसके बाद पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट को यहाँ पर उनकी कैटेगरी के अकॉर्डिंग यहाँ पर रिजर्व रखी गई है। ठीक है, तो यहाँ हमने वैकेंसीज देख ली और वैकेंसी इंक्रीज एंड डिक्रीज हो सकती हैं, टेंटेटिव वैकेंसीज हैं। Age criteria eighteen to thirty five year होना चाहिए, मिनिमम अठारह साल, मैक्सिमम पैंतीस साल होना चाहिए। और ये जो आपकी एज है ये बीस सितंबर दो हज़ार चौबीस से काउंट की जाएगी। अब जो पी डब्ल्यू डी कैटेगरीज के कैंडिडेट हैं उनको टेन इयर्स का रिलैक्सेशन मिल जाएगा, एक्स सर्विसमैन को भी यहाँ पर मिल जाएगा रिलैक्सेशन। सो अठारह से पैंतीस साल के कैंडिडेट इस पोस्ट के लिए, प्यून पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं। क्वालिफिकेशन देखिए, minimum middle pass and maximum twelfth, तो eighth, tenth, ninth, tenth, twelfth चारों में से जो भी आपके पास क्वालिफिकेशन है आप उसके बेस पर इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है, परमानेंट भर्ती आपकी रहेगी। अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है याद रखिएगा ट्वेंटी सितंबर, बीस सितंबर दो हज़ार चौबीस।
एप्लीकेशन फीस देखेंगे तो general candidate, S C S T B C of areas state other than Punjab, Haryana and U T Chandigarh. क्योंकि ये वैकेंसी चंडीगढ़ high court से रिलीज की गई है तो पंजाब, हरियाणा एंड चंडीगढ़ के जो कैंडिडेट हैं उनको छोड़ करके बाकी किसी भी स्टेट के कैंडिडेट होंगे उनके लिए यहाँ पर सात सौ रुपये फीस पे करनी होगी। ओके, अगर आप इन तीनों में से आ, किसी अदर स्टेट के कैंडिडेट हैं तो आपको सात सौ रुपये है। और अगर आप पंजाब, हरियाणा, यूटी से बिलोंग करते हैं तो S C S T B C के लिए छः सौ है, एक्स सर्विसमैन के लिए छः सौ है and general with disability means P W D के लिए भी छः सौ है। तो चंडीगढ़ स्टेट के जो जनरल कैंडिडेट हैं उनको तो सात सौ रुपये ही देना होगा, पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़ इनके लिए सात सौ है। इसके साथ ही जो अदर स्टेट के कैंडिडेट हैं वो किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो उनके लिए भी सात सौ रुपये यहाँ पर एप्लीकेशन फीस रहेगी। बाकी जो आप छः सौ रुपये देख रहे हैं ये रिजर्व कैटेगरीज हैं और ये पंजाब, हरियाणा या चंडीगढ़ से जो कैंडिडेट बिलोंग करेंगे उनके लिए रहेगी। ओके, तो ये यहाँ पर हमने एज क्राइटेरिया देख लिया। नेक्स्ट देखेंगे सिलेक्शन प्रोसीजर देखेंगे, आपका सिलेक्शन किस तरह से होगा यहाँ पर। तो all the candidates applying for the post of peon shall have to firstly appear in the written test. सबसे पहले तो आपका इसमें रिटन टेस्ट होगा जो हंड्रेड मार्क्स का होगा। फिफ्टी एमसीक्यूज टाइप्स आपके क्वेश्चंस रहेंगे, ईच क्वेश्चन टू मार्क, हर एक क्वेश्चन दो मार्क का रहेगा। And the to general knowledge, general awareness, current affairs and numerical ability, इनसे आपके क्वेश्चंस किए जाएंगे। ये सब्जेक्ट्स आपको कवर करने होंगे, तैयार करने होंगे। And no negative marking, examination में कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं रहेगी। और ये एग्जाम आप हिंदी, इंग्लिश और पंजाबी, ये तीन लैंग्वेजेस में से जिस भी लैंग्वेज में आप देना चाहें उसमें आप ये एग्जाम दे सकते हैं। The duration of test will be ninety minute, ninety minute का टाइम आपको रिटन एग्जामिनेशन में दिया जाएगा। Minimum fifty percent marks by candidate belonging to general category. General category को minimum fifty percent means hundred marks का है तो फिफ्टी मार्क्स आपके लाना जरूरी है, तभी आप क्वालिफाई करेंगे। And minimum forty five percent किसके द्वारा, जो कि बिलोंग करते होंगे रिजर्व कैटेगरीज के candidate. Okay, and after the written test candidate equivalent to ten times, दस गुना कैंडिडेट को बुलाया जाएगा जो रिटन टेस्ट में एग्जाम में क्लियर कर लेंगे, उनका वैकेंसी के दस गुना कैंडिडेट को बुलाया जाएगा, एक्सेप्ट पीडब्ल्यूडी कैटेगरी, ठीक है, इनको छोड़कर। Of the advertised vacancies in order of their merit in written test would be called for physical endurance test. Written test में अगर आप क्वालिफाई हो जाते हैं तो आपको फिर फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट देना होगा और ये सिर्फ आपका क्वालिफाइंग नेचर का होगा, that's it. And this test shall consist of three activities. इसमें तीन आपकी एक्टिविटीज रहेंगी फिजिकल टेस्ट में। एट हंड्रेड मीटर की रेस रहेगी, लॉन्ग जंप और हाई जंप, ये तीन एक्टिविटी आपको इसमें रहेगी।
जो आप अभी यहाँ पर चार्ट देख रहे हैं, एज के अकॉर्डिंग इन्होंने यहाँ पूरा पैरामीटर दिया गया है, आपकी एज कितनी है उस हिसाब से आप यहाँ पर देख लेंगे। मेल और फीमेल दोनों के लिए ही आठ सौ मीटर की ही रेस रहेगी, तो आप यहाँ पूरा देख लीजिए, आपकी एज के हिसाब से इन्होंने एक चार्ट दे दिया है। इसके बाद एडमिट कार्ड वगैरह आप डाउनलोड कर सकेंगे ऑफिशियल साइट से ही एंड डेट ऑफ एग्जामिनेशन तो ये भी आपको बाद में अपडेट किया जाएगा, तो वेबसाइट पर अपडेट आपको रहना होगा अगर आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर रहे हैं। और अगर बात करें ऑफिशियल साइट की तो आप यहाँ पर देख रहे हैं W W W dot high court C H D dot G O V dot in. इस साइट पर जब आप जाएंगे तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा और अप्लाई का लिंक भी मिल जाएगा। मैं अभी आपको वेबसाइट भी दिखा देती हूँ। तो देखिए अभी हम high court of Punjab and Haryana Chandigarh की ऑफिशियल साइट पर हैं। जब आप इसमें जाएंगे तो व्हाट्स न्यू जो वैकेंसीज आपको रिक्रूटमेंट सेक्शन में दिखेगी वो आप यहाँ पर देख रहे हैं कि how to fill application form, आप कैसे फिल करेंगे प्यून के लिए, ये यहाँ पर बताया गया है, इसको आप डाउनलोड कर लीजिएगा। And advertisement for the post of peon in Punjab and Haryana, तो ये आपका डिटेल नोटिफिकेशन है। ओके, तो यहाँ से आप देख सकते हैं। अब देखिए जो हमने एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने का जो अभी हमने लिंक देखी थी वेबसाइट पर कि आप कैसे फिल करेंगे, उसको मैंने यहाँ ओपन किया हुआ है। ठीक है, आप भी उसको डाउनलोड करके ओपन करेंगे। तो यहाँ पर आपको बताया गया है कि ऑनलाइन आपको अप्लाई करना है। इस वेबसाइट पर जब आप जाएंगे एंड एप्लीकेशन पोर्टल आपको यहाँ पर दिया गया है। ठीक है, ये एप्लीकेशन पोर्टल दिया गया है, आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं और ये स्टेप बाय स्टेप आपको पूरा इसमें बताया गया है कि आपको किस तरह से करना है, क्या करना है। ये देखिए, ओके, तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो एक बार आप भी इसका नोटिफिकेशन केयरफुली रीड आउट जरूर कीजिएगा। जो भी वैकेंसीज मैं आपको देती हूँ, क्योंकि मैं अपनी तरफ से कोशिश करती हूँ कि सारी जो बेसिक पॉइंट्स है आपके क्लियर करूँ एंड करेक्ट आपको, लेकिन हो सकता है कभी कभी कोई पॉइंट मिस हो जाए, इसलिए आप जो भी वैकेंसीज मैं आपको बताती हूँ वो आप एक बार अपने लेवल पर चेक जरूर किया कीजिएगा। ये वैकेंसी अपडेट आपको अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा और इन फ्यूचर में वैकेंसीज के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। Thank you.